नमस्कार दोस्तों, katha manch में आपका स्वागत है। katha manch में आज लेकर आया हूं मैं आपके लिए जातक कथाओं में से मूर्ख कौवों की एक कहानी। कहानी शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि कृपया आप कहानी को पूरा देखें और अंत में वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। बहुत समय पहले की बात है, समुद्र के किनारे उथले जल में एक नर और एक मादा कौवा मदमस्त होकर जल क्रीड़ा कर रहे थे। तभी समुद्र की लौटती लहर में कौवी बह गई। कौवी लहर के प्रभाव से गहरे समुद्र में चली गई, जहां उसे एक मछली ने निगल लिया। नर कौवे को इससे बहुत दुख हुआ और वह चिल्ला चिल्ला कर विलाप करने लगा। कौवे का विलाप सुनकर और भी बहुत सारे कौवे उसके पास आ गए। जब कौवों ने इस दुखद घटना के बारे में जाना तो वे भी उसके साथ विलाप करते हुए कांव कांव करने लगे। तभी उनमें से एक कौवे ने कहा कि क्यों ना समुद्र से बात की जाए और कौवे को ढूंढकर लाया जाए। कौवों ने समुद्र से गुहार लगाई कि वह कौवी को ढूंढकर लहरों को द्वारा वापस लेकर आए। समुद्र ने कहा, मेरी लहरों पर मेरा वश नहीं है और कौवी अब कहाँ होगी क्या पता, हो सकता है किसी मछली ने उसे खा लिया हो। मैं तो कौवी के बारे में कोई निश्चित बात नहीं बता सकता। समुद्र की इतनी बात सुनकर कौवों के बीच से एक नौजवान कौवा सामने आया और कहने लगा कि अगर समुद्र कौवी को वापस नहीं करता है तो हम समुद्र का पूरा पानी खाली कर देते हैं, हम भी संख्या में कोई कम नहीं है। जोश जोश में कौवों ने उस युवा कौवे की बात में रजामंदी दे दी। कुछ बुजुर्ग कौवों ने उन्हें मना किया कि ऐसा संभव नहीं है, लेकिन नौजवान कौवे की बातों में लगभग सारे कौवे आ गए थे और वे सब अपने चोंच में पानी भर भर कर समुद्र के किनारे रेत में ले जाकर डालने लगे। उन्हें लग रहा था कि वे कुछ ही समय में समुद्र को खाली कर देंगे। समुद्र कौवों की मूर्खता पर मंद मंद मुस्कुराने लगा और कौवों से कहा कि इस प्रकार के व्यर्थ के काम में समय बर्बाद मत करो। मेरे भीतर समाई इस विशाल जलराशि को तुम सदियों तक भी खाली नहीं कर पाओगे। लेकिन कौवे तो क्रोध में विवेक खो चुके थे। वे अपने प्रयास में जुटे रहे, साथ ही समुद्र को अपशब्द भी कहते रहे। कुछ समझदार कौवों ने तो पहले ही इस काम के लिए मना कर दिया था। वे अपने रास्ते चले दिए।
कुछ कौए जो पानी खाली करने का काम कर रहे थे, काम करते करते सात आठ घंटे बीत गए। इस दौरान बहुत से कौए थक कर अपने घर को लौट गए। फिर भी बहुत सारे कौए अभी बाकी थे जो इस काम में लगे हुए थे। चोंच में पानी भरते और उड़कर जाते और समुद्र के किनारे रेत में पानी डाल देते। उन्हें लग रहा था कि हम इस समुद्र को पूरा खाली कर ही देंगे। आठ दस घंटे के बाद जब समुद्र में दोबारा ज्वार चढ़ा तो एक भयंकर लहर ने तबाही मचाते हुए सभी कौवों को दूर धकेल दिया। कुछ समझदार कौवे तो स्थिति समझकर भाग खड़े हुए और ज़्यादातर युवा कौवों को जो जोश में होश खो चुके थे और अविवेकपूर्ण तरीके से अनथक प्रयास कर रहे थे, उन कौवों को समुद्र की लौटती लहर ने अपने आप में समा लिया। इस प्रकार कौवों का संघर्ष समाप्त हो गया। ना उन्हें कौवी मिली और बहुत सारे कौवों ने अपनी जान से हाथ धो लिए। ये कथा हमें बताती है कि कभी भी अपने से बड़ों से बेवजह बेवजह नहीं उलझना चाहिए, फिर वो हमसे उम्र में बड़ा हो या धन और बल से बड़ा हो। चूँकि समुद्र का अपनी लहरों पर बस नहीं था तो वह कौवी की मृत्यु का जिम्मेदार नहीं था, लेकिन बाकी कौवों ने क्रोध में आकर अविवेकपूर्ण तरीके से काम करके अपने आप को समाप्त कर लिया। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। ऐसे ही कथा कहानियों के लिए कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें।